हाँ भाई, क्या हाल है आप सभी लोगों के। एक बार दोबारा मैं आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल Learn with Sumit पे। आशा करता हूँ आप सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। Operation Vijay की जो हमारी सीरीज चल रही है, जिसके अंदर हम मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर तक करते हैं, जहां से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। उसी सीरीज में आज की जो हमारी क्लास रहेगी वो किस पे रहेगी, Revolt Of 1857, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और काफी बच्चों ने इसके लिए डिमांड भी करी थी कि सर इस पे एक सेपरेट वीडियो बना दो, तो एक छोटी सी सेपरेट वीडियो आपके क्विक रिवीजन के लिए Revolt Of 1857 ये हम आज कवर करेंगे, ठीक है। सबसे पहली चीज सर, हुआ कब, कैसे स्टार्ट हुआ, लोगों ने क्या क्या रिएक्शन दिया डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स के अंदर। आप देखते हो ना भाई, कहीं से कोई लीडर आया, कहीं से कोई लीडर आया, तो कौ, कौन से एरिया से कौन से लीडर एमर्ज होके आए जिन्होंने 1857 के रिवोल्ट में हिस्सा लिया। फिर इसके बाद क्या क्या रीजंस थे होने के, भाई कुछ तो फंडामेंटल रीजंस थे इमीडिएट एकदम, जो एकदम जिसकी वजह से रिवोल्ट खड़ा हो गया, और कुछ कुछ लॉन्ग टर्म के रीजन हुआ करते थे जो पहले से ब्रिटिश सरकार अत्याचार कर रही थी, कुछ कुछ वो भी था। तो दोनों के दोनों एक पॉइंट पे आके मिल गए, इनकलकेट हो गए और सीधा 1857 का क्या हुआ, रिवोल्ट हो गया। फिर इसको सप्रेस कैसे किया गया, किस तरह से ब्रिटिश सरकार ने इसको सप्रेस किया, इसको दबाया, और फाइनली इसका आउटकम क्या रहा, इसको एक पूरा थीम में पढ़ लेंगे। जैसे शुरू कैसे हुआ सर, बात ऐसी है, 10 मई अठारह सौ सत्तावन हुआ क्या, कुछ सोल्जर थे जो कि मेरठ के अंदर पोस्टेड थे, वहां की एक यूनिट थी, ठीक है। अब वो सब बेचारे ऑलरेडी दुखी थे, दुख दर्द थे, तो वो सब इकट्ठे हो गए कि चलो दिल्ली चलते हैं, चलो दिल्ली चलेंगे। तो दिल्ली आ गए सारे के सारे सोल्जर, कहां से, मेरठ से। और जब आ गए तो भैया यहाँ पे आपका बहादुर शाह जफर टू सो रखा था, वो तो रा, रात को आए थे ये लोग चल चला के अपने। बहादुर शाह जफर बढ़िया अपने रूम में सो रहा था ऊपर बैठ के, तो उसका एक चमचा आया कि अरे अरे जहांपना उठो, वो आ गए। तो जहांपना का कहा कौन आ गए, कौन आ गए, तो उसके चमचे ने कहा कि अरे वो बहुत सारे बाहर सोल्जर खड़े हुए हैं, उन्होंने आपको शहंशाह हिंदुस्तान घोषित कर दिया है और आपको बुला रहे हैं, वो तो रिवोल्ट कर रहे हैं। तब इनको समझ ही नहीं आया कि हो क्या रहा है। इनका दिमाग एकदम ऐसे होगा कि भाई कोई हिंदी में समझाओ, हो क्या रहा है, चल क्या रहा है यहाँ पे, मेरे को कोई बताओ ढंग से। लेकिन भाई तो नींद में था अपनी, चलो कोई बात नहीं। ग्रेजुअली क्या हुआ, धीरे धीरे ये जो आपका 1857 का रिवोल्ट था ये नॉर्थ इंडिया के अंदर फैलने लगा, इसके साथ और लोग जुड़ने लगे और सभी ने इसमें हिस्सा लिया। आपके राजाओं ने भी हिस्सा लिया, क्वीन जो रानियां होती थी उन्होंने भी हिस्सा लिया, जमींदार लोग, पीजेंट लोग, कॉमन लोग, सिर्फ एक वर्ग ने इसमें हिस्सा नहीं लिया था जो आपकी मिडिल क्लास हुआ करती थी, ठीक है, उन्होंने इसके अंदर हिस्सा नहीं लिया था, बाकी इन सब लोगों ने हिस्सा लिया था, ठीक है। स्टार्ट कैसे होता है भाई, सबसे पहले तो बात हुई थी फरवरी 1857 के अंदर ना एनफील्ड राइफल इंट्रोड्यूस कर दी गई थी, एनफील्ड राइफल इंट्रोड्यूस करी थी। अब भाई जो बहरमपुर के अंदर इसके इसी के खिलाफ एक रिवोल्ट हुआ था कि नहीं भाई हम ये हम ये यूज नहीं करेंगे, चलो कोई बात नहीं। फिर जब मार्च अप्रैल में दोबारा इनको जबरदस्ती दी गई कि नहीं आपको तो ये यूज करना ही पड़ेगा, तो फिर या मंगल पांडे का एपिसोड हुआ था जिनको सूली पे चढ़ा दिया था बैरकपुर के अंदर, ठीक है।
फिर क्या हुआ, मई 1857 में पूरी की पूरी मेरठ के अंदर एक आपकी कैवलरी की रेजिमेंट हुआ करती थी, घुड़सवारों की एक पूरी यूनिट हुआ करती थी, उन सबको कोर्ट मार्शल कर दिया गया। सर कोर्ट मार्शल क्यों कर दिया? बेटा कोर्ट मार्शल इसलिए कर दिया क्योंकि ब्रिटिशर्स के ऑर्डर नहीं मान रहे थे वो लोग। ऑर्डर क्यों नहीं मान रहे थे? तो मेन रीजन था जो उस टाइम पे सबसे इमीडिएट रीजन बना आपके 1857 के रिवोल्ट का, गन की कार्ट्रेजेस। गन की कार्ट्रेज, ये जो कारतूस वाली जो कार्ट्रेज होती है ना, एकदम टॉफी की तरह, मेलेडी टॉफी की तरह लग रही है ये। तो इसको होता क्या था ना, इसकी जो कवरिंग होती थी वो एक ग्रीस से बनाई जाती थी, और ऐसा एक र्यूमर फैला दिया गया था कि जो ये ग्रीस यूज होती है ना, वो काउ के और पोर्क के मीट से बनाई जाती है वो, ठीक है, काउ के, आपके गाय के और सुअर की चर्बी से बनाई जाती है। और ये दोनों जो आपके जानवर हैं ये रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट पैदा कर देते हैं, कहां पे, आपकी हिंदू कम्युनिटी के अंदर भी और मुस्लिम कम्युनिटी के अंदर भी। तो इसीलिए जो यहाँ पे आपके हिंदू मुस्लिम जो एक साथ आर्मी के अंदर थे, उन्होंने मना कर दिया कि हम नहीं करेंगे, आपने कार्ट्रिजेस को जो गन पाउडर है जिसके अंदर जो ग्रीस यूज होती है वो काउ और पॉर्क के मीट की यूज होती है, इसलिए इन्होंने मना कर दिया हम नहीं करेंगे। ठीक है जी, कोई बात नहीं। साथ ही साथ उस टाइम पे एक र्यूमर और फैल गया कि जो इनका आटा होता है ना, जिसकी रोटी बनती है, उसके अंदर बोन पाउडर मिलाया जाता है, उसके अंदर बोन पाउडर मिलाया जाता है। तो ये कुछ इमीडिएट रीजन बने। तो चलो कोई बात नहीं। जैसे ही बाकी लोगों को जो और मेरठ के अंदर जो बाकी यूनिट थी, जब उन्हें पता चला कि यार उनके भाइयों को तो ऐसे कोर्ट मार्शल कर दिया, तब उन्होंने क्या करा, भैया चलो सबको जेल से छुड़ाओ और दिल्ली चलो। सबको जेल से छुड़ा दिया गया और ये लोग कहां निकले कि भैया चलो दिल्ली चलते हैं बहादुर शाह जफर के पास। अब वहां पे एक लेफ्टिनेंट हुआ करता था मेरठ में, ठीक है, जब आ, उसको पहले तो हटाया कि चल भाई चल तू हट। जब ये दिल्ली के अंदर आ रहे थे तो वहां पे एक लेफ्टिनेंट हुआ करता था, लेफ्टिनेंट विल बॉय। तो बहादुर शाह जफर को तो क्लेम कर दिया था, जब मैंने अभी थोड़ी देर पिछली स्लाइड में बताया, पहले तो विली बॉय को निपटा दिया कि चल भैया चल तू भी हट, इसको मार दिया, ठीक है। अब भैया जब बहादुर शाह को आपने प्रोक्लेम कर दिया, किसने, आर्मी के लोगों ने, कि भैया आप तो हमारे शहंशाह हिंदुस्तान हो, तो सबसे पहले बहादुर शाह जफर ने पता है क्या किया, ब्रिटिशर्स को ही टेलीग्राम लिख के भेज दी, चिट्ठी लिख के भेज दी, क्या कि भैया वो आर्मी आ गई है और उन्होंने क्या कर दिया है, रिवोल्ट कर दिया है, तो अब आप देख लो आपको क्या करना है, ठीक है। लेकिन फिर भी बहादुर शाह जफर को उनका नेतृत्व करना पड़ा, उनका लीडर बनना पड़ा। ऐसा क्यों? क्योंकि भैया आपके सामने इतने सारे लोगों की आर्मी खड़ी है, ठीक है, आप मुगल के सम्राट हो और आप लोगों का साथ नहीं दे रहे, तो प्रेशर में आके उन्हें ज्वाइन करना पड़ा ये रिवोल्ट, ठीक है। और इनके साथ कौन जुड़े, एसी के जो आपके बहादुर शाह जफर का कमांडर हुआ करता था बख्त खान, वो भी इनके साथ जुड़ा, ठीक है। अब ये रिवोल्ट फैला कैसे अलग अलग जगह? तो भैया 4 जून 1857 को सबसे पहले तो जो लखनऊ था वो डलहौजी ने एनेक्स कर दिया था अपनी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत, ठीक है। वहां पे बेगम और हजरत महल हुआ करती थी, उन्होंने प्रोक्लेम कर दी इंडिपेंडेंस की, भैया हम भी ब्रिटिशर्स के अंडर नहीं रहेंगे, अलग रहेंगे। उनका जो बेटा हुआ करता था उनको नवाब डिक्लेयर कर दिया गया, ठीक है। यहीं पे एक ब्रिटिश रेजिडेंट रहा करता था, कहां पे, लखनऊ के अंदर, जिसका नाम था हेनरी लॉरेंस, उसको भी निपटा दिया गया। फिर क्या हुआ, बरेली के अंदर आपके खान बहादुर आए, ठीक है। अब ये खान बहादुर कौन थे, ये अफगान डायनेस्टी के डिसेंडेंट हुआ करते थे, ठीक है, उनके बचे कुछ लोग बाग, जिनको वॉरेन हेस्टिंग ने डिस्ट्रॉय किया था 1780s के टाइम पे, ठीक है। फिर 5 जून को क्या हुआ, आपके नाना साहेब टू मराठा वाले और तांटिया टोपे ने मिलकर कानपुर के अंदर रिवोल्ट कर दिया। यहीं पे एक उनका लीडर हुआ करता था, कौन, अजीमुल्ला। ये लोग क्या कर रहे हैं, गुरिल्ला वॉरफेयर। देखो जो मराठा लोग हैं वो गुरिल्ला वॉरफेयर के लिए बहुत ज्यादा फेमस है, ठीक है। बेसिकली टपली दाव, मारा और भाग गए, मारा और भाग गए, छुप गए जाके, ये होता है गुरिल्ला वॉरफेयर। तो कानपुर के अंदर ये लोग अपना फैला रहे हैं परचम। फिर जून 1857 में ही सर लक्ष्मीबाई लक्ष्मीबाई आ गई हैं, कहां पे, झांसी के अंदर। तो लक्ष्मीबाई के जो हस्बैंड हुआ करते थे गंगाधर राव। अब हमें पता है कि इनका जो बेटा था वो एडॉप्टेड सन था, ठीक है, एडॉप्टेड सन था जिसका नाम था दामोदर। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत डलहौजी ने इसको भी एनेक्स कर रखा था झांसी को, तो इसलिए रानी लक्ष्मीबाई ने कहा कि नहीं हम भी रिवोल्ट करेंगे। ऐसे ही जुलाई तक आते आते बिहार के अंदर आरा जगह है, वहां पे एक आपके जमींदार हुआ करते थे, कौन, कुंवर सिंह, उन्होंने भी वहां पे रिवोल्ट स्टार्ट कर दिया, कुंवर सिंह ऑफ जगदीशपुर। ऐसे ही फैजाबाद में मुल्ला अब्दुल्ला हुआ करते थे, अयोध्या की बात चल रही है। पंजाब के अंदर आपके होती मर्दान और नौशेरा हुआ करते थे, ये भी रिवोल्ट कर रहे थे, लेकिन वहां पे सप्रेस हो गया था ये, इतना ज्यादा इंपैक्ट पंजाब के अंदर हुआ नहीं था, बहुत ही थोड़ा ही था। पटना के अंदर मौलवी पीर अली, पीर अली थे, ठीक है। अब ये रिवोल्ट चल रहा है बढ़िया तरीके से, लेकिन जुलाई 1858 तक आते आते भैया डिक्लाइन स्टार्ट हो गया और केवल तीन महीने चार महीने के अंदर अंदर सितंबर 1850 के अंदर 58 के अंदर पूरा का पूरा रिवोल्ट सप्रेस हो गया। देख रहे हो, केवल चार से पांच महीने के अंदर अंदर पूरा पूरा आपका रिवोल्ट सप्रेस हो गया। तो कैसे कैसे है सर, पहले मेरठ में स्टार्ट हुआ, फिर दिल्ली आए, दिल्ली से कुछ हिस्सा पंजाब में गया, फिर लखनऊ में फैला, फिर कानपुर, झांसी, बरेली और आरा, इस तरह से पूरे के पूरे आपके नॉर्थ इंडिया के अंदर Revolt Of 1857 फैल गया, ठीक है। लेकिन सितंबर 1858 तक आते आते क्या हुआ, सप्रेस भी कर दिया गया इसको फुल्ली। तो सर इसके क्या कारण थे? सबसे पहले तो रिवोल्ट हुआ क्यों भाई, रीजन क्या है रिवोल्ट का? तो एक है लॉन्ग टर्म रीजन कि भैया वो पहले से अत्याचार बहुत कर रही है ब्रिटिश हम पर, वो कुछ रीजन है। पॉलिटिकली हमको कहीं पे रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल रहा है, इकोनॉमिकली हमारे ऊपर इतने तरह के टैक्स लगाए जा रहे हैं, हमें ढंग से खेती नहीं करने दी जा रही है, जबरदस्ती कमर्शियल क्रॉप्स उगाए जा रहे हैं, भुखमरी हो रही है, इरिगेशन में कोई पैसा नहीं लगा रहा है तो क्रॉप्स बर्बाद हो रही हैं, जमीन फसलें बर्बाद हो रही हैं, कोई ध्यान नहीं दे रहा है। और सोशियो कल्चरल, भाई आप जबरदस्ती कन्वर्ट कर रहे हो ब्रिटिश, मतलब क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करा जा रहा है, वेस्टर्न एजुकेशन दी जा रही है, यहाँ पे जो हमारी ट्रेडिशनल नॉलेज है उसको कोई पढ़ने नहीं दिया जा रहा है। तो ये लॉन्ग टर्म रीजन है जो पहले से चलते आ रहे हैं, जिसकी वजह से लोग ऑलरेडी दुखी हैं।
और इमीडिएट रीजन क्या बना भाई, एक तो जो आपके सिपाही लोग हैं उनके अपने दुख दर्द हैं, उनकी कोई सुनता नहीं है, उनको टाइम पे प्रमोशन नहीं मिल रहा, पार्शियलिटी होती है उनके बीच में, है, उनको तनख्वाह टाइम पे नहीं मिलती है, और जो ब्रिटिश ऑफिसर्स हैं उनको तीन गुना ज्यादा तनख्वाह मिल रही है। तो ये सब चीजें थी जिसकी वजह से ज्यादा दिक्कत हुई, ठीक है। एनफील्ड राइफल आपने इंट्रोड्यूस कर दी जिसके अंदर वो गाय की और सुअर की चर्बी का जो ग्रीस होती थी वो मिलाई जाती थी। तो इस वजह से इनको लग रहा था कि भाई इनके तो धर्म के ऊपर खतरा है, तो ये इमीडिएट रीजन बना, ठीक है। <coughs> पार्शियलिटी हो रही है, कार्ट्रिज ये अभी बताया, चलो ये इमीडिएट रीजन बना। अब रिवोल्ट ये इतनी जल्दी फैला क्यों था? क्योंकि इसके अंदर सोसाइटी के हर एक सेक्शन से लोग बाग जुड़े थे। इसके अंदर जमींदार लोग क्यों जुड़े थे? क्योंकि उनकी जमीन ले ली थी ब्रिटिशर्स ने। भाई राजे रजवाड़े क्यों जुड़ रहे थे? जैसे आपकी झांसी होगी, क्योंकि डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के तहत उनकी जो शासन हुआ करता था वो ब्रिटिश ने ले लिया था। ऐसे ही किसान लोग तो वैसे ही दुखे थे कि भैया मुझसे तो पूछा ही मत, मेरी तो सबसे ज्यादा हालत खराब है। और आपके सिपाही लोग तो जुड़े ही थे, इन्होंने तो शुरू करा था, इसीलिए तो सिपाही म्यूटिनी कहते हैं। तो सोसाइटी का हर सेक्शन जुड़ रहा है, सिर्फ एक मिडिल क्लास नहीं जुड़ा हुआ था उसके साथ, ठीक है। लॉन्ग टर्म रीजन में जैसे पॉलिटिकल कॉजेज में क्या है सर, वो वेलेस्ली आया था, लॉर्ड रिचर्ड वेलेस्ली 1798 के अंदर वो सब्सिडरी अलायंस की ट्रीटी लेके आया था, जिसके अंदर आपके राज्य का सारा का सारा कारभार कौन संभालेगा, ईस्ट इंडिया कंपनी संभालेगी। ऐसे ही डलहौजी डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स लेके आया था, ठीक है। जितने भी रेजिडेंट, देखो सब्सिडरी अलायंस की ट्रीटी जो होती थी ना, उसके अंदर ये बोला जाता था कि हर एक राजे रजवाड़े के अंदर एक ब्रिटिश का ऑफिशियल बैठा करेगा, है। अब वो ब्रिटिश ऑफिशियल राजा के कामों में डेली उंगली करता था, इंटरफेयर करता रहता था, तो अच्छा थोड़ी लगता है ये चीज। फिर डलहौजी आया था जिसने भैया मुगल का टाइटल ही खत्म कर दिया था कि भैया इसने तो 1848 में ही डलहौजी ने तो ये बोल दिया था कि जब बहादुर शाह जफर टू मर जाएगा उसके बाद लाल किला खाली कर देना, ठीक है, लाल किला खाली कर देना, कोई नहीं रहेगा इसके अंदर, <coughs> मुगल डायनेस्टी खत्म। तो बहादुर शाह जफर की उसमें बहुत बेइज्जती की गई थी, लेकिन नहीं माने, कोई बात नहीं। नो शहनशाही, इवन इनके जो कॉइन्स छपते थे मुगल्स के, उस पे से भैया बताओ इनकी फोटोएं हटा दी गई, इतना बुरा हाल कर दिया लेटर मुगल का तो ब्रिटिशर्स ने, वो भी जुड़ गए फिर। और क्या बोला, Red Fort will be evacuated after his death. Bahadur Shah Zafar के बाद रेड फोर्ट को खाली कर देना, लाल किले को खाली कर देना, कोई मुगल अथॉरिटी नहीं होगी, मुगल डायनेस्टी खत्म। And last one is absentee sovereignty. Absentee sovereignty का मतलब बेसिकली देखो ये होता है, अच्छा जैसे एंशिएंट टाइम से ही जितने भी लोग ने इंडिया के अंदर आए हैं, जितने भी फॉरेन इन्वेजन हुए हैं, ठीक है, वो सारे के सारे लोग है ना इंडियनाइज हो गए एक तरीके से। वो इंडियन के रंग ढंग में, हमारी वे ऑफ लाइफ में इस हिसाब से ढल गए कि वो खुद इंडियन बन गए। लेकिन ब्रिटिशर्स कभी ऐसा नहीं कर पाए, ब्रिटिशर्स कभी इंडियनाइज वे में शामिल नहीं हो पाए। क्यों? क्योंकि यहां पे वो हर टाइम रहते ही नहीं थे। भाई हर पांच दस साल पे तो आप अपना गवर्नर चेंज कर देते हो, जब वो यहाँ पे पांच सात साल के लिए रह रहा है फिर चला जाता है तो वो कैसे इंडियनाइज होगा। लेकिन जितने भी पुराने फॉरेन इन्वेजन हुए हैं, जिसके अंदर जितने भी बाहर के लोग आए हैं, वो सब यहाँ रहे हैं आके, उन्होंने अपनी अपनी डायनेस्टी बनाई है, इंडियनाइज हुए हैं वो लोग। ब्रिटिशर्स इंडियनाइज इसलिए नहीं हुए क्योंकि हर पांच दस साल पे क्या होता था, ये लोग चेंज कर देते गवर्नर। अब कोई गवर्नर अच्छा आता था, कोई बुरा आता था, अच्छा तो खैर कोई था ही नहीं, कोई कम बुरा कोई ज्यादा बुरा, ये कहना ज्यादा अच्छा होगा।
ठीक है, इसीलिए जो ब्रिटिशर्स लोग थे ये कभी इंडियनाइज नहीं हो पाए। इसके अलावा इकोनॉमिक रीजन क्या थे? जो कॉमन मैन था वो तो वैसे ही अपसेट था, आम आदमी क्यों दुखी था? सर लैंड रेवेन्यू सिस्टम की पॉलिसी आ रखी थी जिसने एकदम निचोड़ के रखा हुआ था सबको। हर जगह से इतना टैक्स लिया जा रहा है, हर जगह से कोई रेंट वैल्यू ले रहा है, ठीक है, रेवेन्यू का टैक्स इतने ज्यादा जा रहे हैं, लोग बाग बहुत दुखी हैं। ऊपर से डी इंडस्ट्रियलाइजेशन चल रहा है, क्यों? यहाँ पे जो भी हमारी हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज हुआ करती थी, जो भी आर्टिस्ट लोग हुआ करते थे, उन सबके कारखाने तो आपने तोड़वा दिए हैं, अंगूठे कटवा दिए आर्टिस्टों के, तो फिर वो कैसे काम करेंगे? डी इंडस्ट्रियलाइज कर दिया पूरा का पूरा। करप्शन चल रहा है पूरा का पूरा, किसी को नौकरी नहीं मिल पा रही है, अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम चल रही है। जमींदार लोग क्यों दुखी हैं? क्योंकि भैया उनकी सारी की सारी जमीनें कॉन्फिस्केट कर ली गई थी। 1852 के अंदर एक इनाम कमीशन भी आया था, ठीक है। इनाम जो है बेसिकली एक लैंड का रूप होता है, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट क्या थे सर? कोई प्रमोशंस नहीं दिया जाता था इंडियंस को, ठीक है। ऊपर से आप क्या कर रहे हो, एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर, इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आप यूरोपियंस की संख्या ज्यादा बढ़ा रहे हो, तो लोग बाग इसलिए भी दुखी थे। और जो सैलरी मिलती थी वो इंडियंस को केवल 1/3 मिलती थी। अगर कोई तीस हजार रुपए कमा रहा है ब्रिटिश का, तो इंडिया को सिर्फ, इंडियंस को सिर्फ दस हजार रुपए दिए जाते थे, तो बहुत पार्शियलिटी होती थी। सोशल कॉज में क्या है, रिलीजन, आपने रिफॉर्म्स के नाम पे लोगों का धर्म में उंगली करनी शुरू कर दिया, आप लोगों को जबरदस्ती क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करा रहे हो, है। ऊपर से हमारी सभ्यता को कह रहे हो कि आप बारबेरिक हो, आपको कुछ नहीं आता, इंडियंस को कुछ नहीं आता। अरे तुम अपना जाके देखो, यहाँ पे आके बोल रहे हो कि तुम्हारे यहाँ सती होती है, ऑल्दो सती हर एक सोसाइटी के अंदर नहीं होती थी, कुछ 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 सेक्ट के अंदर ही होती थी। और इन्होंने इतना बड़ा चढ़ा के दिखा दिया कि नहीं इंडिया को तो कुछ नहीं आता, वो तो बारबेरिक है, तो एकदम नीच है, कुछ नहीं आता। अरे तुम अपने यहाँ जाके देखो ना, तुम अपने यहाँ विच हंटिंग करते थे जब पहले, हैं, विच हंटिंग के नाम पे तुम लोग औरतों को मार रहे हो, स्लेवरी में सबसे ज्यादा तुमने तरकाट मचाया, इधर उधर से तुमने सारी इंडेंशियल लेबर करवाई है। हमारे यहाँ के तुम हमें मत बताओ, हमारी इंडिया शुरू से कल्चरली बहुत रिच रही है, तो लोग बाग इससे बहुत दुखी थे। क्रिश्चियनिटी इंपोजिशन चल रहा है, सती एक्ट आया था बाद में, ठीक है। उसके बाद आया था रिलीजियस डिसेबिलिटी एक्ट। बेसिकली ये एक्ट वो था जिसके अंदर क्या था, आ, जो लोग कन्वर्ट हो जाते थे ना, जो लोग कन्वर्ट हो जाते थे, इंडियंस जो कन्वर्ट हो जाते थे आपका ब्रिटिश क्रिश्चियनिटी के अंदर, फिर उनके बाप दादा हैं, जो इंडियन के बाप दादा होते थे, उन्होंने कहा भाई अब तो तू कन्वर्ट हो गया, मैं तेरे को कोई जमीन जायदाद में कोई हिस्सा नहीं दूंगा, ठीक है, वो सही बात भी है। तो ये चीज से दुखी होके कुछ कुछ हमारा चेंज युवा वर्ग चला गया डलहौजी के पास कि सर देखना ऐसे ऐसे हमें तो प्रॉपर्टी से निकाल दिया, हम क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो गए तो तो फिर डलहौजी जबरदस्ती एक्ट लेके आ गया कि नहीं आपको भी राइट देने पड़ेंगे, भले ही वो बंदा क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो गया हो लेकिन आपको प्रॉपर्टी में राइट देना पड़ेगा। तो लोग बहुत खुश नहीं है इस चीज से, है। कर, जो आपका चार्टर एक्ट आया था 1813 का, उसके अंदर क्रिश्चियन मिशनरीज की संख्या बढ़ा दी थी, पादरी लोग क्यों क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करना है लोगों को, वेस्टर्न एजुकेशन देंगे जबरदस्ती की। और 1856 में विडो रीमैरिज एक्ट आया था। तो ये बहुत सारे रीजंस थे लॉन्ग टर्म, ये शुरू से चलते आ रहे थे, जिन्होंने ऑलरेडी लोगों के दिमाग में एक मतलब फीलिंग ला दी थी कि यार ये ब्रिटिश सरकार बहुत ही गलत कर रही है। और इमीडिएट कॉज क्या बना? इमीडिएट कॉज आपका बना सिपाही ग्रीवियंस। जो आपके सिपाही लोग थे वो बहुत ज्यादा दुखी थे। क्यों? क्योंकि उनके साथ रेशियल डिस्क्रिमिनेशन होता था, पार्शियलिटी मिलती, पार्शियलिटी होती रहती थी, सैलरी ढंग से नहीं दी जाती थी उनको, ठीक है। इवन इंडियंस को फाइट करने के लिए बाहर भेजा जाता था। जैसे 1854 के अंदर क्रिमियन वॉर हुई थी, बेसिकली जो यूक्रेन के टाइम पे जो आजकल जो लड़ाई चल रही है यूक्रेन वाली जगह पे, वहीं पे क्रीमिया देश आता है। 1854 में वहां पे लड़ाई चल रही थी ब्रिटिश की और रशिया की। वहां पे ब्रिटेन की हालत बहुत ही ज्यादा खराब थी, बस ये लगा लो कि वो खत्म ही हो गए थे। लेकिन फिर भैया वो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने यहाँ इंडिया के गवर्नर जनरल को बोला कि यार वो कुछ हेल्प वेल्प कर दो। तब यहां से दस हजार सैनिक, इंडियन सैनिक गए थे क्रिमियन वॉर में लड़ने के लिए। तब ब्रिटिश अपनी नाक बचा पाया है वहां पे, नहीं तो इनकी क्या औकात है, ठीक है। तो और जबकि इंडिया के अंदर मतलब ये बोला जाता है ट्रेडिशनल जो आपके ऑर्थोडॉक्स लो, लोग हुआ करते थे वो ये कहते थे कि भाई जो इंडियन है ना उनको अपनी लैंड, उसको अपना जो लैंड है ना वो क्रॉस करके बाहर नहीं जाना, नहीं तो आप अछूत हो जाते हो, ठीक है। ये ऑर्थोडॉक्स थिंकिंग हमारे यहाँ चलती थी कि भैया आपको देश छोड़ के बाहर नहीं जाना है। तो अब जबरदस्ती यहां से बाहर लड़ने के लिए भेजा जाएगा जब, तो उसको तो जाना पड़ेगा, उसको तो नौकरी करनी है। जब वो वापिस आते थे तो उनकी फैमिली एक्सेप्ट ही नहीं करती थी अपने बच्चों को। तो यहां बेचारे वो अलग दुखी थे कि आर्मी में ऑलरेडी रेशियल डिस्क्रिमिनेशन चल रहा है और यहां पे भी हमें कुछ नहीं करने दे रहे हैं, हमारी फैमिली हमें एक्सेप्ट नहीं कर रही है। तो ये एक्ट भी बेकार का था एकदम। ऊपर से 1854 के अंदर एक पोस्ट ऑफिस एक्ट आया था। पहले क्या होता था, जैसे घर वालों को जब अपना संदेश भेजना होता था या आर्मी के पर्सनल्स को अपना कोई चिट्ठी भेजनी होती थी ना, तो उस पर टैक्स नहीं लगता था। लेकिन डलहौजी इतना बेकार आदमी पोस्ट ऑफिस का एक्ट ले आया और उसके अंदर कहा कि आज के बाद कोई फ्री चिट्ठी नहीं भेजी जाएगी, आपको स्टैंप ड्यूटी देनी पड़ेगी, आपको पैसे देने पड़ेंगे। क्या आदमी है यार ये। इस वजह से सिपाही अलग दुखी थे। संथल रिवॉल्ट जो हुआ था उसके अंदर तो भयंकर संथल लोगों ने ब्रिटिशर्स की ऐसी की तैसी कर दी थी, हैं। इतना ब्रिटिश बैकफुट पे आ गई थी कि अलग से उन्हें तो संथल परगना एक डिस्ट्रिक्ट बनानी पड़ी जिसके अंदर कोई उंगली नहीं करेगा। ब्रिटिश इतना डर गए थे संथल रिवोल्ट के टाइम पे। <coughs> फिर 1856 के अंदर जनरल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट आया। ये वही जनरल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट है जो मैंने आपको क्रीमियन वॉर का बताया ना कि आपको जबरदस्ती सर्व करने जाना पड़ेगा देश के बाहर भी, ये वही एक्ट था। तो जितने भी सिपाही लोग थे वो अलग दुखी थे इन सब रीजंस की वजह से। और इमीडिएट रीजन क्या बना, एक तो वो 1856 के अंदर रूमर आ गया था क्या कि जो आपका आटा है उसके अंदर क्या बोन पाउडर मिलाया जा रहा है। और 1857 में वो जो जो आपकी गन राइफल है उसके अंदर सर वो कार्ट्रिज जो यूज करते हैं उस पर तो काउ की और पोर्क की, मतलब गाय की और सुअर की चर्बी यूज करी जाती है। इस वजह से एकदम ये रिवोल्ट हो गया, सिपाही ने एकदम शुरू किया और जिसके साथ बाकी लोग भी जुड़ गए, ठीक है। चलो अब ये सर जब इतना सब हो गया तो ये डिक्लाइन कैसे हुआ बेटा? डिक्लाइन ऐसे हुआ कि सबसे पहले ब्रिटिशर्स ने यह सोचा कि देखो सेंटर पॉइंट क्या है, एपी सेंटर क्या है। जैसे अर्थक्वेक में एपी सेंटर देखते हैं तो उन्होंने देखा कि एपी सेंटर क्या है कि दिल्ली से रिवोल्ट स्टार्ट हुआ है, तो सबसे पहले दिल्ली को खत्म करो, पहले दिल्ली पे अपना कब्जा करो, ठीक है जी। तो सबसे पहले इन्होंने दिल्ली पे कब्जा करने के लिए कोशिश करी। कैसे करेंगे भैया? इंग्लैंड से आर्मी बुलानी पड़ी ब्रिटिशर्स को, ठीक है। Reinforcement were sent from England. नया लॉ पास किया गया कि जिन्होंने भी रिबेलियन करा है अगर वो सरेंडर कर देते हैं तो हम उन्हें छोड़ देंगे। ये होती है साइकोलॉजिकल वॉरफेयर, डराने वाली बात कि भाई अगर आप अभी सरेंडर कर दोगे, रिवोल्ट में हिस्सा भले ही आपने लिया हो तो हम आपको छोड़ देंगे। बेसिकली क्या कर रहे हैं, तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, रिवोल्ट को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है।
चलो <coughs> उस क्योंकि जो आपके रिवोल जो रिवोल्यूशनरीज थे वो अलग से अपनी पैरेलल गवर्नमेंट चला रहे हैं, अपने शासन कर रहे हैं। तो भाई दिल्ली पे जो शुरू में कोशिश की गई थी, जॉन निकोलसन नाम का एक बंदा था, इसने कोशिश करी कि दिल्ली को कैप्चर करूं, लेकिन इसको हमारे रिवोल्यूशनरीज ने निपटा दिया। फिर बाद में कौन आया, लेटर लेफ्टिनेंट हडसन आया, उसने दिल्ली को कैप्चर कर लिया। बहादुर शाह जफर के बेटे को और उसके पोते को वहीं उसकी आंखों के सामने मार दिया गया और बहादुर शाह जफर को भेज दिया गया कहां पे, रंगून, जहां पे 1862 के अंदर उनकी हो जाती है मृत्यु। ठीक है। <coughs> फिर दिसंबर 1857 तक कॉलिन कैम्बेल था जिसने कानपुर को क्या करा, कानपुर को वापस अपने हिस्से में लिया। नाना साहेब निकल गए नेपाल। ठीक है। तांत्या टोपे जो कि नाना साहिब के साथ जुड़े हुए थे, वो जब नेपाल निकल गए तो तांत्या टोपे रानी लक्ष्मीबाई के साथ आ गए कि चलो मैं आपके साथ लड़ूंगा। कर्नल ह्यूज रो हुआ करता था जिसने जून 1858 तक आते आते लक्ष्मीबाई को हराया और आप झांसी पे अपना कब्जा वापस किया ब्रिटिशर्स ने। ठीक है। अब ये अकेली थी जिनके लिए लाइन यूज की गई है कि she was the only woman among man, बहुत ही पावरफुल थी, बहुत ही मुश्किल से कब्जे में आ पाई थी ये। तांत्या टोपे फिर गुजरात चले गए और फिर छुप गए नाना साहेब के साथ। अच्छा, दो थ्योरीज चलती हैं, एक तो ये बोला जाता है कि नाना साहेब नेपाल चले गए थे और एक ये बोला जाता है कि नाना साहेब यहीं आपकी छुप गए थे गुजरात रीजन के अंदर आके। लेकिन गुजरात के अंदर हुए करते थे आपके गायकवाड़ डायनेस्टी वाले, मराठा कॉन्फेडरेसी के एक पार्ट हुआ करते थे सरदार गायकवाड़। अब ये लॉयल हुआ करते थे ब्रिटिश के, ठीक है। तो गायकवाड़ ने ब्रिटिशर्स को बता दिया कि भैया ये दोनों हमारे राज्य में आके छुपे हुए हैं, आके धर लो। तो यहाँ पे क्या हुआ भैया, तांत्या टोपे को कैप्चर कर लिया गया और अप्रैल 1859 के अंदर उनको मार दिया गया। अब यहीं पे एक एपिसोड हुआ था क्या, ये जो नाना साहेब टू थे ना आपके, इन्होंने एक तो 1857 के अंदर कानपुर मैसेकर करा था। कानपुर मैसेकर जड़ा हुआ है बेसिकली, कानपुर के अंदर जितने भी आपके ब्रिटिशर्स रेजिडेंट हुआ करते थे एक जगह पे, वहां पे उन्होंने उन सबको मार दिया। नाना साहेब ने उन सारे ब्रिटिशर्स को मार दिया, 300 के आसपास हुआ करते थे, और जो उनमें से बच के निकल गए उनको दूसरी जगह मार दिया, कहां पे, बीबीगढ़, बीबीघर घाट पे, ठीक है। तो कहां पे मारा सबसे पहले सत्ती चौरा घाट पे, और फिर दूसरा मारा बीबीघर घाट पे। इसी बीबीघर का नाम चेंज करके नाना राव घाट कर दिया गया। तो ब्रिटिशर्स इसलिए नाना साहेब टू को निपटाना भी चाहते थे, ठीक है। फिर मई जुलाई तक आते आते जो आपका बरेली था जहां पे खान बहादुर थे उनकी मृत्यु हो जाती है, वो ज्यादा कुछ कर नहीं पाए। जो आपके कुंवर सिंह थे जगदीशपुर वाले राजा बिहार के अंदर, उनकी भी मृत्यु हो जाती है। और क्या बोला कि भैया जितने भी लॉयल जमींदार हैं जिन्होंने ब्रिटिशर्स का साथ दिया है, लोगों ने साथ दिया है ब्रिटिशर्स का, उनको हम सब क्या देंगे, अवार्ड देंगे। तो बेसिकली साइकोलॉजिकल वॉर गेम खेला इन्होंने, क्या कि भाई ब्रिटिशर्स ने यह कहा कि आप सीधा का सीधा लीडर को मारो, जनता अपने आप ही उनका मोरल डाउन हो जाएगा और वो कुछ करेंगे ही नहीं, क्योंकि जब लीडर नहीं होगा तो मूवमेंट चलाएगा कौन, रिवोल्ट चलाएगा कौन। तो यही गेम खेला इन्होंने, ठीक है। फाइनली आपका सितंबर 1858 तक आते आते पूरा का पूरा रिवोल्ट सप्रेस हो जाता है, ठीक है। कौन कौन से प्रोमिनेंट लीडर्स हैं, अभी अभी हमने सबके नाम ऑलरेडी देख लिए हैं, पीडीएफ में आपको सिर्फ इसके ऊपर एक नजर मारनी है, ठीक है।
अब ये फेल क्यों हुआ था? एक तो लिमिटेड एरिया था, केवल नॉर्थ इंडिया के अंदर ही हुआ करता था। जो प्रिंसली स्टेट थी वो ज्यादा सपोर्ट करती नहीं थी। जमींदारों को लॉलीपॉप दे दिया गया क्या कि अगर आप लोग रिवोल्ट के अंदर हिस्सा नहीं लोगे तो हम आपकी जमीनें वापस कर देंगे। मिडिल क्लास ने पार्टिसिपेट नहीं किया, क्यों? क्योंकि ये ब्रिटिश के लॉयल हुआ करते थे। ब्रिटिश के लॉयल क्यों हुआ करते थे? क्योंकि वेस्टर्न एजुकेशन मिली थी उनको, तो वो एंग्लिसाइज हो चुके थे मोस्टली, ठीक है। उसके अलावा कोई प्लानिंग नहीं थी, इनकी कोई प्लानिंग नहीं थी कि भाई लॉजिस्टिक कहां से आएगा, असला बारूद कहां से आएगा, कोई प्लानिंग नहीं है, कोई इंफॉर्मेशन की कम्युनिकेशन की लाइन नहीं है तो जिससे बात कर सके, ट्रांसफर कर सके। जब ये सब चीजें नहीं है, इसीलिए ये रिवोल्ट फेल हो गया। हर एक लीडर अपनी अपनी जगह के लिए लड़ रहा था, लेकिन ये नहीं पता था कि आगे करेंगे क्या, किस तरीके से रिवोल्ट को आगे प्रोसीड करेंगे, इसकी किसी ने प्लानिंग नहीं करी थी। ये भी एक कारण था फेल होने का। और दूसरा कारण ये था कि जो ब्रिटिशर्स हुआ करते थे ना, ये सुपीरियर हुआ करते थे, इनके पास वेपन्स अच्छे हुआ करते थे, डिसिप्लिन्ड आर्मी हुआ करती थी, ठीक है। जब ये सब चीजें हैं तो फिर आराम से कर लेंगे। ऊपर से टेलीग्राफ लाइन की टेलीग्राफ लाइन बिछा रखी है जिससे कम्युनिकेशन आसानी से हो सकता है। स्वॉर्ड वर्सेस गन्स, हमारे इंडियन लोग तलवारों से लड़ रहे हैं और ब्रिटिशर्स लोग गन से लड़ रहे हैं, इसीलिए ये रिवोल्ट फेल हो गया, ठीक है। सिग्निफिकेंस इसका क्या है कि भैया ब्रिटिश इनविंसिबिलिटी ब्रोक हो गई। कैसे सर? 1840 के अंदर ना आ, मतलब पहले ना ये चलता था कि ब्रिटिशर्स लोग जो हैं इनको कोई नहीं हरा सकता, उन्होंने इस तरीके की एक धारणा बनाई थी ब्रिटिशर्स लोगों ने। लेकिन 1840 के अंदर पहली अफगान की लड़ाई हुई थी, तब ब्रिटिशर्स को बहुत भयंकर पिटाई पड़ी है। 16,000 लोग गए थे अफगानिस्तान लड़ने के लिए, सिर्फ एक वापस भेजा गया था, बाकी सबको भी इसमें मार दिया गया। सिर्फ एक ब्रिटिश सोल्जर को वापस भेजा, वो भी ये बताने के लिए कि हमसे पंगे मत लेना, इतना मारा था, ठीक है। फिर फिफ्टी फिर 54 में क्रीमियन वॉर हुई जहां पे ब्रिटिशर्स की हालत खराब हो गई थी। फिर संथल रिबेलियन हुआ था इंडिया के अंदर, उन्होंने हालत खराब कर दी। और जो ये नए जो पढ़े लिखे मिडिल क्लास लोग थे ना, अब धीरे धीरे इनको भी समझ आ रहा था कि ब्रिटिशर्स ने ये जो पिक्चर दिखाई है ना, ये तो दोगली है, ये तो बेकार पिक्चर है, इनका तो कुछ नहीं आता। तो ये जो धारणा बनाई हुई थी ना कि ब्रिटिश सबसे सर्वश्रेष्ठ है, ये धारणा टूटने लगी थी। ये किसने तोड़वाई? 1857 के रिवोल्ट ने। हिंदू मुस्लिम यूनिटी की बात करता है, ठीक है। फाइनली यहीं से आपका नेशनलिज्म और ग्रो होता है और ईस्ट इंडिया कंपनी का होता है एंड, ठीक है। ये पूरा का पूरा टॉपिक था आपका 1857 के रिवोल्ट का। आशा करता हूं आपको ये टॉपिक अच्छा लगा होगा। एक बार इसकी रिवीजन दोबारा करना और अपना टाइम पे रिवीजन करते रहो, क्वेश्चन लगाते रहो, साथ में आगे आने वाली और वीडियोस लाते रहेंगे जिससे ज्यादा मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और सबको जय हिंद।